हेलो गाइस, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 16 करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है हिंदी दीवानों की मस्ती। ये worksheet 14 september 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत के पाठों पर आधारित इन कार्यक्रमों के माध्यम से आपने विभिन्न पाठों पर चर्चा की जा रही है। आइए इसी क्रम में आज दीवानों की मस्ती की कविताओं की कुछ पंक्तियों पर चर्चा करते हैं। देखो क्या कहा गया है, हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले, हम एक निशानी से उर पर ले असफलता का भार चले। अब अपना और पराया क्या आबाद रहे रुकने वाले, हम स्वयं बधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। तो पहले हम समझते देखो कवि क्या कहना चाहता है यहाँ पे कि हम भिखमंगों की दुनिया में स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले। कवि इन पंक्तियों के माध्यम से कहना चाहते हैं कि हम कमी और शिकायतों का रोना रोने वाले लोगों के बीच बिना रुकावट और प्यार और खुशियां बांटते चले। भिखमंगों मतलब कि जो क्या करते हैं, हमेशा शिकायत करते हैं, कमी करते हैं, रोना रोते हैं हर किसी बात को, उसके बीच में बिना रुकावट के, स्वच्छंद मतलब बिना रुकावट के प्यार और खुशियां बांटते चले हैं। हम एक निशानी से उर पर ले असफलता का भार चले। यदि हमें कहीं असफलता, निराशा या हार मिली है तो हम उसे भी सहज स्वीकार करके आगे बढ़े। अगर किसी जगह जगह उन्हें कोई आ, कहीं हार मिल गई या कहीं वो असफल हो गए, तब भी वो उन्होंने संघर्ष के साथ में क्या किया है, इसे स्वीकार करके वो आगे बढ़े हैं। अब अपना और पराया क्या आबाद रहे रुकने वाले। कवि इन पंक्तियों के माध्यम से कहना चाह रहे हैं कि यात्रा में हमने अपना और पराये का भेद मिटा दिया है, मतलब सभी को उन्होंने अपना माना है, ऐसा नहीं है कि किसी को अपना माना है किसी को पराया माना है, सबको उन्होंने क्या माना है, अपना माना है। जो हमारे साथ नहीं चल सके, जिनको एक जगह रुक कर काम करना पसंद था, वे भी अपनी जगह रुके रहे। आबाद रहे रुकने वाले, मतलब ये कह रहे हैं कि जो रुकने वाले, जो जो हमारे साथ नहीं चले, जो रुक गए, वो भी क्या रहे, हमेशा आबाद रहे। हम स्वयं बंधे थे और स्वयं हम अपने बंधन तोड़ चले। हमने अपने लिए स्वयं के ही नियम बनाए थे और ज़रूरत पड़ने पर हमने स्वयं ही उन नियमों को तोड़ दिया। तो देखो कवि क्या कहना चाहता है कि इन भिखमंगों की दुनिया पे, मतलब हमने तो प्यार लुटाया था लेकिन हमें प्यार नहीं मिला। जो ये लोग क्या करते रहते हैं, हमेशा कमी और शिकायत करते रहते हैं, रोना रोते रहते हैं। हमने बिना रुकावट के प्यार और खुशियाँ बांटी है। अगर हम कहीं असफल भी हुए हैं तो हमने उसको भी क्या किया, उस संघर्ष को भी हमने स्वीकार किया है। अपने और पराये में हमने कभी भेद नहीं किया और जो रुक गए हैं हमारे रास्ते से, जो हमारे साथ नहीं चल रहे हैं, वो भी हमेशा आबाद रहें। और हमने अपने नियम खुद बनाए थे और अब इन नियमों को हम खुद ही तोड़ रहे हैं, ज़रूरत पड़ेगी तो इन नियमों को तोड़ेंगे। अपरिचित शब्द देखो, उर, उर का मतलब क्या होता है, हृदय। आशा है आप इन पंक्तियों के भावार्थ को समझ लिया होगा। आइए इन्हीं पंक्तियों पर आधारित कुछ प्रश्न के उत्तर खोजने की कोशिश करते हैं। तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, कवि लोगों को भिखमंगों की दुनिया क्यों कह रहे हैं? क्योंकि लोग शिकायत करते हैं और कवि ने अपना प्यार दिया उनको, लेकिन वापस बदले में उन्हें प्यार नहीं मिला।
प्रश्न नंबर टू, स्वच्छंद लुटाकर प्यार चले पंक्ति में कवि का क्या आशय है? स्वच्छंद मतलब कि हमने अपना सब कुछ लुटा दिया बिना किसी लालच के, लेकिन हमें वो प्यार नहीं मिला। प्रश्न नंबर चार, स्वच्छंद का विलोम शब्द बताइए। और प्रश्न नंबर चार, उर के शब्द के पर्यायवाची। तो ये क्वेश्चन हम सभी करते हैं साथ में, आइए देखते हैं। तो देखो कवि क्या कहना चाहता है कि यहाँ भिखमंगों की दुनिया से कवि का आशय कि दुनिया में केवल लेना जानती है, देना नहीं जानती, सिर्फ शिकायत करना जानती है। कवि ने इस दुनिया को प्यार दिया पर बदले में उसे प्यार नहीं मिला, जिसकी वजह से जिसकी वह आशा करता था। देखो क्या कह रहे हैं कि इस दुनिया में कवि जो कवि ने जो प्यार दिया बदले में उसे वो प्यार नहीं मिला, बदले में क्या मिली, उसे शिकायतें मिली। प्रश्न नंबर टू का उत्तर देखिए क्या लिखा गया है। पंक्ति का तात्पर्य है कि प्यार बांटने के मामले में अधिकतर लोग भिखारी की तरह होते हैं, लेकिन दीवाने अपना प्यार खुले हाथों से बांटते हैं। जो दीवाने हैं उन्होंने क्या कहा था, स्वच्छंद हम प्यार बांट रहे हैं, तो उन्होंने क्या कर रहे हैं, वो अपने खुले हाथों से अपना प्यार, चाहे उन्हें कैसा भी मतलब सामने वाले कैसे भी मिले हों, लेकिन उन्होंने अपना प्यार कैसे बांट रहे हैं, वो खुले होकर अपना प्यार बांट रहे हैं। प्रश्न नंबर तीन का उत्तर देखिए, स्वच्छंद का विलोम शब्द। स्वच्छंद का मतलब होता है बंधा हुआ, उसका खुला, स्वच्छंद मतलब कि खुले विचारों का, तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, नियंत्रित। इसी तरह उर का पर्यायवाची, उर का पर्यायवाची होता है हृदय और दिल। तो ये थे चार क्वेश्चन। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखते हैं प्रश्न नंबर पांच, कवि किस प्रकार के बंधनों में बंधने और उन्हें तोड़ने की बात करें। कवि क्या कह रहे थे कि हमने खुद ही हमारे नियम बनाए थे, उनमें बंधने और उन्हीं को जरूरत पड़ने पर तोड़ने की बात कर रहे हैं। और यहाँ पे गतिविधि दी गई है, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सी बात आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी, अनुच्छेद में अपने विचार में लिखिए। तो आपको अपना विचार व्यक्त करना है यहाँ पे कि आपको कौन सी पंक्तियाँ ज़्यादा अच्छी लगी है। तो आइए देखते हैं इनके आंसर। तो देखिए आंसर, आंसर नंबर फाइव, कवि रिश्तों के बंधनों और अपने बनाए गए नियमों में बंधने और तोड़ने की बात कर रहा है। कवि क्या कह रहा है कि उसने जो भी रिश्तों के बंधन बनाए हैं और उसने जो अपने नियम बनाए हैं उनमें वो बंध गया है और उन्हें तोड़ने की बात कर रहा है कि जब ज़रूरत आएगी तो वो उन्हें तोड़ देंगे। उत्तर नंबर सिक्स देखो क्या कहता है, कवि द्वारा बोली गई बात, आप क्वेश्चन था ना आपका, आपको कौन सी बात अच्छी लगी, तो कवि द्वारा बोली गई बात कि असफलता, निराशा या हार मिलने पर भी पूरे उल्लास के साथ हम आगे बढ़ते रहना चाहिए, कि हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। अगर कभी किसी समय हम क्या हो गए, असफल हो गए, जैसे कभी आपके नंबर कम आ गया, तो उससे निराशा नहीं होना, उससे बल्कि और मोटिवेट होना है और आगे बढ़ते रहना है। यह बात मुझे सबसे अच्छी लगी। और अगर आपको कोई और बात अच्छी लगी है तो आप यहाँ पर वो भी कर सकते हैं। तो ये थी आज की वर्कशीट। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys. अपनी वर्कशीट कंप्लीट कीजिए। Thank you.